हेलो एवरीवन, स्वागत आपका engineers adda पर। मैं ज्ञान प्रकाश आपके सामने हाजिर हूं जनरल स्टडीज की क्लास लेकर, जिसमें दोस्तों हम लोग देखते हैं जनरल स्टडीज के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को। यह हमारे 1000 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, जिसमें कि हम लोगों ने लगभग 400 से ज़्यादा सवाल कर लिए हैं। तो अब उसके आगे डेली हम लोग यहाँ पर 20, 25 या 30 सवालों को देखने का प्रयास करते हैं। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे एक बार जल्दी से वीडियो को शेयर कर दें, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को और देखेंगे आज के काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छे अच्छे सवालों को। तो सभी बच्चे जल्दी से जुड़ जाएंगे, वीडियो को जल्दी से शेयर कर देंगे, फिर हम लोग आज के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो सभी बच्चे जुड़ गए हैं। तो जितने भी बच्चे जुड़ रहे हैं सभी बच्चे वीडियो को शेयर करते रहेंगे एक बार, ठीक है। चलिए, तो हमारे पास प्रियंका यादव जी जुड़ चुकी हैं, राहुल लांबा जी, साजन कुमार ठाकुर जी। चलिए, तो सभी मैक्सिमम बच्चे धीरे धीरे जुड़ रहे हैं। तो सबसे पहला सवाल आज का हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, आज का पहला सवाल देखिए आ चुका है आपके सामने, ठीक है। कपास उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? यह सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि कपास उत्पादन के निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? रेगुड़, रेड, भांगर या खादर। फटाफट इसका जवाब दीजिए। क्लिविस जी, देखिए हमारी science की जो मतलब जनरल स्टडीज की पेड बैच है, आप वहां पर store dot Adda twenty four seven पर विजिट कर सकते हैं, वहां से आपके जाकर आप वहां से परचेज कर सकते हैं, ठीक है ना क्लिविस जी। चलिए, तो सभी बच्चे जुड़ गए, बहुत बढ़िया। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ गया, इसका आप लोग जवाब दीजिए। कपास, कपास उत्पादन के लिए किस प्रकार, जिसे हम लोग कॉटन कहते हैं, जिसका सबसे ज्यादा उत्पादन आप लोग जानते हैं कहाँ, गुजरात में होता है, ठीक है ना। तो ये जो कपास है इसके लिए किस मिट्टी की आवश्यकता होती है, तो हमारे पास जवाब भी आना शुरू हो चुका है। एक्चुअल में किस मिट्टी की आवश्यकता होती है, ब्लैक सॉइल, या जिसे हम लोग काली मिट्टी कहते हैं। और याद रखेंगे ये जो काली मिट्टी होती है ना, ब्लैक सॉइल, इसका इसी ही हम लोग क्या रेगुड़ भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसी ब्लैक सॉइल को, क्या कहा जाता है, रेगुड़ भी कहा जाता है। तो यानी कि इसका जो सही उत्तर होगा वो तो ऑप्शन ए होगा, ये आप लोग जानते हैं। लेकिन यहीं से याद रखेंगे दोस्तों, जो सॉइल है ना, सॉइल की स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं, पेडोलॉजी। और इंडियन सॉइल रिसर्च इंस्टीट्यूट दोस्तों याद रखेंगे ये कहां पर है, this is in Bhopal. ये कहां पर है, इंडियन सॉइल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये कहां पर है भैया, ये भोपाल में है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आज का बहुत ही अच्छा सवाल है। The prime minister shall be appointed By the president according to article, यानी कि राष्ट्र जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा की जाती है, यह सवाल में दिया गया है। प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति द्वारा किस अनुच्छेद द्वारा नियुक्त किया जाता है। कई बार दोस्तों ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है, जो प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, इलेक्टेड होते हैं, अपॉइंटेड होते हैं, ठीक है ना, सेलेक्टेड होते हैं, क्या होते हैं, तो याद रखेंगे प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटेड होते हैं। लेकिन किसके द्वारा अपॉइंटेड होते हैं, तो याद रखना prime minister is appointed by president, लेकिन किस अनुच्छेद के तहत होता है यह आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों। इसका आप लोग जवाब दे, बहुत बढ़िया शानदार जवाब दे रहे हैं सभी बच्चे, और बच्चों साथ साथ वीडियो को शेयर भी करते रहेंगे सभी बच्चे, बहुत अच्छे। तो यहां पर दोस्तों मैं बता दूं आर्टिकल 74 आप लोग जानते हैं क्या होता है, मंत्री परिषद या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है आर्टिकल 74 के अंदर। और आर्टिकल 74 में याद रखेंगे कहा गया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो क्या करेगा, राष्ट्रपति को सलाह देगा, या राष्ट्रपति जो है किसके सलाह के अनुसार, मंत्री परिषद के सलाह के अनुसार काम करता है। और आप लोग जानते हैं मंत्री परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है, वो होता है प्रधानमंत्री। और आर्टिकल 75 में लिखा गया है कि जो प्राइम मिनिस्टर होगा वो किसके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा, वो राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। और प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो जो सबसे बड़ी पार्टी होती है, सभी बड़ी पार्टी का क्या होता है, नेता होता है, कहां पर, लोकसभा के अंदर। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option B is the right answer. इसका करेक्ट आंसर क्या है भैया, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी आर्टिकल 75। याद रखना, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल अतिंदर पाल सिंह जी, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी, टेंशन नहीं लीजिए। 1000 क्वेश्चन कराएंगे, ये नाम मात्र के 1000 होंगे, लेकिन इसमें आपके लगभग 4 से 5000 सवाल तैयार हो जाएंगे, क्योंकि मैं एक सवाल के साथ आपको कई और सवाल भी बताता हूं, ठीक है ना। मैं क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करता हूं ताकि आपके एक सवाल से 5 6 सवाल 10 सवाल भी तैयार हो सके। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। Which one of the following battles was fought between Babur and the Rajput in 1527? 1527 में बाबर और राजपूत के बीच कौन सी लड़ाई हुई थी, यह आप लोगों को बताना है। ऑप्शन है आपका battle of Panipat, battle of Ghaghara, battle of Chanderi या बैटल ऑफ खानवा। फटाफट जवाब देंगे दोस्तों, बाबर और राजपूत के बीच कौन सी लड़ाई हुई थी 1527 में? फटाफट जवाब दीजिए। बहुत अच्छे, फटाफट जवाब दें दोस्तों। ठीक है, चलिए ठीक है, तो यहां पर हमारे पास जवाब भी आना शुरू हो चुका है और बिल्कुल सही जवाब दे रहा है सभी बच्चे, बेहतरीन जवाब दे रहे हैं। तो दोस्तों याद रखेंगे 1526 में कौन सा हुआ था, आप लोग जानते हैं पानीपत की पहली लड़ाई है ना, पानीपत का जो पहला लड़ाई हुआ था 1526 में।
जो बैटल ऑफ खानवा हुआ था दोस्तों याद रखेंगे 1527 में, किसके किसके बीच में? बैटल ऑफ खानवा, ठीक है ना, किसके किसके बीच में? राणा सांगा और किसके बीच में? बाबर के बीच में। 1528 में भी दोस्तों याद रखेंगे कौन सा हुआ था? Battle of Chanderi. Battle of Chanderi जो हुआ था ये कब हुआ था? 1528 में। इसके बाद याद रखना है दोस्तों 1529 में कौन सा हुआ था? तो आपको याद रखना है बैटल ऑफ घाघरा, है ना, बैटल ऑफ घाघरा। ये चार जो है आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं ये हमारे हिस्ट्री के अंदर, मध्यकालीन भारत के अंदर, ठीक है। तो इसका सही उत्तर भैया क्या हो जाएगा? दैट इज ऑप्शन बी। बहुत अच्छे सजन कुमार ठाकुर जी बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। सेकंड बैटल जो हुआ था पानीपत का वो था 1556 में, और तीसरा जो पानीपत का युद्ध हुआ था वो 1761 में हुआ था। बहुत अच्छा जवाब, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका आप लोग दोस्तों जवाब दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा को दक्षिण ओर से जोड़ने वाली नदी का नाम बताइए। यानी वह नदी जो गंगा से दक्षिण से आकर जुड़ती है उसका क्या नाम है, आपको बताना है। कौन सी नदी है बताएं, बेतवा है, चंबल है, सोन है या कैन है? फटाफट जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 414 आपके स्क्रीन के ऊपर। अभी तक ऑलरेडी हम लोगों ने 413 क्वेश्चन कर लिए हैं, आगे ये हजार क्वेश्चन तक ये सीरीज चलेगी दोस्तों, ठीक है ना। बिल्कुल बैटल खानवा चंदेरी घग्गर, ये क्रोनोलॉजी है 26, 27, 28, 29 का, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ठीक है। चलिए तो इसकी बात करते हैं दोस्तों, जब तो गंगा को दक्षिण से और मिलने वाली जो नदी है याद रखेंगे वो नदी कौन सी है? सोन नदी है। और कहां पर मिलती है आकर? पटना के पास आकर मिलती है गंगा में। और सोन नदी निकलती कहां से भैया? अमरकंटक के पहाड़ से। कहां पर? मध्य प्रदेश के पास। नर्मदा, सोन, ताप्ती, ये तीन नदियां वहां से निकलती है, ठीक है ना। बाकी जो यहां पर बेतवा है, चंबल है, कैन है, ये तीनों नदियां याद रखेंगे किसकी सहायक नदी है? यमुना। यमुना की सहायक नदी है कौन कौन सी? बेतवा, चंबल और कैन, ये तीनों नदियां, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या है दोस्तों? ऑप्शन सी, यानी Son is the correct answer. बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं दोस्तों आप लोग। अगला सवाल, Almatti dam is on which of the following river? Almatti dam जो है वो किस नदी पर है आपको यह बताना है। कृष्णा पर, कावेरी पर, तुंगभद्रा पर या मालप्रभा पर? किस नदी पर यह अलमट्टी डैम है और कहां पर है आपको यह भी बताना है। फटाफट जवाब दें। Almatti dam is situated on Krishna, Kaveri, Tungabhadra या मालप्रभा।
ठीक है, गोदावरी को दक्षिण की गंगा सज्जन कुमार ठाकुर जी कहीं कहीं लिखा रहता है, लेकिन गोदावरी को बूढ़ी गंगा जबकि कावेरी को दक्षिण की गंगा कहते हैं सज्जन जी, ठीक है ना, याद रखिएगा। ठीक है, यहां पर जब हम लोग बात करते हैं इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए यानी कृष्णा, कृष्णा नदी पर ही है अलमट्टी डैम, अलमट्टी बांध जो है कृष्णा नदी पर है। और याद रखेंगे, याद रखेंगे यहां पर जो सही उत्तर है दोस्तों कृष्णा, और इसी कृष्णा नदी पर कौन सा डैम है, इसी कृष्णा नदी पर याद रखिएगा आप लोग नागार्जुन सागर डैम भी है। कावेरी को हम लोग दक्षिण की गंगा कहते हैं। आप लोगों से हमारा प्रश्न है कावेरी नदी पर कौन सा डैम है आपको बताना है। ठीक है, कृष्णा दोस्तों कर्नाटक में है यह अलमट्टी डैम। ठीक है, बहुत बढ़िया, कृष्णा बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों। कावेरी जो है, कावेरी नदी पर कौन सा बांध है आप लोगों को बताना है। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात करेंगे किसकी, अगले सवाल की। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, which committee was set up to review the concept of the poverty line, यानी कि गरीबी रेखा को, गरीबी रेखा के लिए कौन सी समिति का गठन किया गया था गरीबी रेखा की अवधारणा के लिए, इसका आपको जवाब देना है। फटाफट जवाब देना दोस्तों, जल्दी से, ठीक है, जल्दी से जवाब दीजिए। ठीक है, चलिए, तो यहां पर हमारे पास जवाब भी आना शुरू हो चुका और बहुत शानदार जवाब दे रहे हैं बच्चों। एस तेंदुलकर समिति कब बना था ये, याद रखेंगे एस तेंदुलकर कमेटी जिसका गठन कब हुआ था 2005 में। इनके, इनका जो गठन किया गया था किसके लिए, याद रखना इनका गठन किया गया था कितने लोग गरीब हैं हमारे देश के अंदर उसका निर्धारण करने के लिए। ठीक है, और याद रखना है जो पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी लाइन का मतलब क्या होता है ना कि किसी भी देश के अंदर, किसी भी कंट्री के अंदर जो मिनिमम सर्वाइवल कॉस्ट, मिनिमम यानी कि न्यूनतम जीवन को, न्यूनतम जीवन को जो दर्शाने वाली रेखा होती है, मिनिमम सर्वाइवल कॉस्ट को जो दर्शाने वाली रेखा होती है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग पॉवर्टी लाइन कहते हैं। और पॉवर्टी लाइन का जो कॉन्सेप्ट दिया था दोस्तों वो किसने दिया था, एक लकड़ा वाला थे, ठीक है ना, लकड़ा वाला जी ने क्या किया था, ये लकड़ा वाला, इन्होंने किसका कॉन्सेप्ट दिया था दोस्तों, पॉवर्टी लाइन का कॉन्सेप्ट दिया था। याद रखेंगे जो चेलैया समिति है, चेलैया कमेटी, इनका जो निर्माण किया गया था टैक्स रिफॉर्म्स को लेकर, और वांचू समिति जो है दोस्तों इनका भी निर्माण जो किया गया था, इनका भी गठन टैक्स के लिए ही किया गया था, कब, 1969 में किया गया था। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option A is the right answer. Clear है पॉइंट, बहुत बढ़िया। ठीक है, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, how many seats are reserved for women in municipalities, यानी नगरपालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित है, यह आपको बताना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 417 आपके स्क्रीन के ऊपर, इसका आप लोग जवाब दें। नगरपालिका की बात करते हैं तो नगरपालिका के लिए जो दोस्तों हमारे संविधान के अंदर याद रखेंगे शेड्यूल है, कौन सी अनुसूची है, 12वीं अनुसूची। किस संशोधन के तहत इन्हें संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो याद रखना है 74वें संविधान संशोधन के तहत इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया। और जो म्युनिसिपैलिटीज नगरपालिकाओं को कितने कार्य दिए गए, तो याद रखना इनको 18 कार्य दिए गए थे, ठीक है ना, 18 वर्क दिए गए इन्हें। और नगरपालिकाओं में महिलाओं के लिए जो सीटें आरक्षित रहती है दोस्तों, एक बटे एक तिहाई सीटें किसके लिए आरक्षित रहती है, महिलाओं के लिए आरक्षित रहती है। यानी कि इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो क्या है, option C is the right answer. Clear है पॉइंट। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, in which year did the Kakori conspiracy case take place, यानी कि किस वर्ष में काकोरी षड्यंत्र हुआ था, आपको बताना है इसका जवाब। और शेयर करते रहना दोस्तों वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा आप लोग वीडियो को दोस्तों शेयर करें। जितने भी बच्चे देख रहे हैं ना, सभी बच्चे शेयर करते रहे वीडियो को, ठीक है। काकोरी षड्यंत्र किस वर्ष में हुआ था, 1925, 1924, 1926, 1927। सुनील पाल जी, मैं आपका सवाल नहीं समझ पा रहा हूं, पेंसिल मिलना कब से बंद हो गया, ये मैं नहीं समझ पा रहा हूं आपके सवाल को, ठीक है। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों काकोरी कॉन्स्पिरेसी, ठीक है ना, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए 1925 में हुआ था, ठीक है। ये गोरखपुर के पास काकोरी एक जगह है, काकोरी एक स्टेशन है, जहां पर क्या किया गया था, ट्रेन से लूट लिया गया था, किसे, शस्त्र वगैरह को, हथियार वगैरह को लूट लिया गया था। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option A 1925 is the correct answer. 1925 जो है ये इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार देता है? फटाफट इसका जवाब दीजिए सभी बच्चे, फटाफट जवाब दें। क्वेश्चन नंबर 419, वो 419 आपके स्क्रीन के ऊपर आ गया है। संयुक्त बैठक, ज्वाइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट, आप लोगों को पहले भी बताया जा चुका है, ज्वाइंट सेशन के बारे में पहले भी आप लोगों को बताया गया है, तो इसका जवाब दीजिए। ज्वाइंट सेशन में दोस्तों याद रखेंगे, जो संयुक्त बैठक जब होती है, संयुक्त अधिवेशन जब होता है, तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, एलएस स्पीकर या लोकसभा अध्यक्ष करता है। लेकिन उसे बुलाने का अधिकार किसे, उसे बुलाने का अधिकार किसे, राष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति संयुक्त बैठक जो बुलाता है वो किस अनुच्छेद के तहत, आर्टिकल 108। बिल्कुल सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, अनुच्छेद 108।
जो है ये इसका सही उत्तर होगा। अनुच्छेद 110 में किसकी बात करी गई है? वित्त विधेयक या मतलब मनी बिल, धन विधेयक की बात करी गई है। धन विधेयक दोस्तों, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन लेता है? लोकसभा स्पीकर या लोकसभा अध्यक्ष लेता है, यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात करते हैं अगले सवाल की। An advance water management system of Harappan times has been unearthed at, Harappa काल की एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली कहां खोजी गई है? धौलावीरा, लोथल, कालीबंगन या आलमगीरपुर? फटाफट इसका जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 420 आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है दोस्तों, इसका आप लोग जवाब दीजिए। इसका आइडिया नहीं है सुनील पाल जी हमें, है ना, इस ठीक है, आप जो पूछ रहे हैं इसका आइडिया हमें नहीं है। ठीक है, चलिए कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 420, इसका आप लोग जवाब दें। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों ये। कहां पर उन्नत जल प्रबंधी प्रबंधन कहां पर था? अरविंद कुमार जी ये बता रहे हैं, आदित्य दास जी कालीबंगन बता रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे, कई बच्चे आलमगीरपुर बता रहे हैं। तो भैया याद रखना, उन्नत जल प्रबंधन के लिए धौलावीरा, जो कहां पर है धौलावीरा, ये दोस्तों गुजरात के अंदर है। कहां पर है? गुजरात में है धौलावीरा। तो ये धौलावीरा जो है ना, ये बेस्ट ड्रेनेज सिस्टम के लिए जाना जाता था। लोथल जो है, लोथल की बात करें अगर, तो ये दोस्तों क्या है, ये एक बंदरगाह शहर था, एक पोर्ट सिटी था, ये भी गुजरात में है। कालीबंगन से दोस्तों हल मिले थे, जूते हुए खेत मिले थे, यानी कि ये जो है कालीबंगन ये कहाँ पर है? ये राजस्थान में है। और आलमगीरपुर की बात करें तो ये भी एक हड़प्पन साइट है दोस्तों, जो यूपी में मेरठ के पास स्थित है आलमगीरपुर। तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर है इसका option A, Dholavira is the right answer. अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, Which of the following article of Indian Constitution provides for the appointment of a finance commission? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग की नियुक्ति के लिए प्रदान करता है? फटाफट इसका जवाब दें। और बच्चों शेयर करते रहे वीडियो को, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग क्या करें, शेयर करें, है ना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें आप लोग। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग की नियुक्ति के लिए, कई बार हम लोगों ने पढ़ा है वित्त आयोग अभी कौन सा चल रहा है, पंद्रहवां। हर पांच वर्ष में राष्ट्रपति क्या करता है, एक वित्त आयोग की गठन, वित्त आयोग का गठन करता है। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी थे, बारहवें के श्रीरंगराजन थे, तेरहवें के कौन थे, विजय केलकर, चौदहवें के why we Reddy, और जो वर्तमान में पंद्रहवां है उसके कौन है, एन के सिंह। और जो इसका गठन किया जाता है किसके द्वारा, आर्टिकल 280 यानी अनुच्छेद 280 के द्वारा, जिनका काम क्या होता है? केंद्र और राज्य के बीच में टैक्स का बंटवारा करना, ठीक है ना। केंद्र और राज्य के बीच में क्या करना? करों का बंटवारा करना, ये इनका मुख्य कार्य होता है। और इसमें याद रखेंगे अध्यक्ष के साथ साथ चार अन्य सदस्य भी होते हैं, यानी कि कुल पांच मेंबर होते हैं किसके अंदर? वित्त आयोग के अंदर। ये भी आपको याद रखना है। क्लास की टाइमिंग रमेश रावत जी डेली प्रतिदिन एक बजे से लेकर दो बजे के बीच हमारी क्लास होती है, याद रखना है। अगला सवाल, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा की क्षमता है 389, 289, 250, 350। The as per cabinet mission plan the strength of constituent assembly would be. Cabinet mission plan जिसके अध्यक्ष कौन हुआ करते थे? सर पैथिक लॉरेंस, और जिसके मेंबर कौन हुआ करते थे? ए बी अलेक्जेंडर और स्टेफोर्ड क्रिप्स, ये दोनों सदस्य थे। और पैथिक लॉरेंस जी क्या थे? कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे। ये कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो आप जानते हैं 23 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन क्या था? भारत में आया था। और याद रखना है दोस्तों, जो कैबिनेट मिशन है, कैबिनेट मिशन के मतलब जो इन्होंने रिकमेंड किया था, इन्होंने कितने सदस्य वाली संविधान सभा का निर्माण किया था, तो कई बार आप लोगों को पहले भी बताया जा चुका है, तीन सौ नवासी सदस्यों वाली संविधान सभा का इन्होंने गठन किया था, ठीक है ना। जो संविधान सभा का गठन हुआ था 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, यह भी आपको पता है। तो इसका दोस्तों सही उत्तर क्या हो जाएगा? That is option A, 389 is the right answer. अगला सवाल, किसने चौरासी हजार स्तूप का निर्माण कराया? Who constructed the 84,000 stupa? फटाफट इसका जवाब दें, किसने? बहुत अच्छे सुनील पाल जी, बहुत बढ़िया। विश्व विप्लव दास जी, बिल्कुल सभी बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 423, स्तूप के निर्माण के लिए कौन फेमस है? उन्होंने चौरासी हजार स्तूप का निर्माण कराया था, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। कौन है वो? अशोका हैं, पुष्यमित्र हैं, मनेंडर हैं या कनिष्क हैं, है ना। फटाफट जवाब दीजिए इसका। बिल्कुल सुनील पाल जी, सच्चिदानंद सिन्हा प्रोटेम स्पीकर थे और पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। बहुत बढ़िया। और याद रखेंगे दोस्तों, चौरासी हजार स्तूप का निर्माण करना वाले करवाने वाले जो शासक थे उनका नाम था दोस्तों क्या? अशोका उनका नाम था, जिन्हें हम लोग प्रियदर्शी अशोक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों इसका? Option A is the right answer. अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, भारत स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ के साथ निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सा सबसे पहले हुआ था? Gandhi Irwin pact, Lucknow pact, Cripps mission proposals या अगस्त ऑफर। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन सवाल है। इस सवाल में आप देखिए जैसे अलग अलग ऑप्शन है, अलग अलग ऑप्शन से आप चार पांच सवाल आपके हो जाएंगे यहां से, ठीक है। तो इसका आप लोग जवाब दें, सबसे पहले कौन सी घटना इसमें से हुई थी?
ठीक है, तो जब हम लोग दो बात करते हैं दोस्तों गांधी इरविन पैक्ट की, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? 1931 में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। लखनऊ पैक्ट कब हुआ था? 1916 में हुआ था। क्रिप्स मिशन कब आया था? 1942 में आया था। और अगस्त ऑफर कब आया था? 1940 में। तो सबसे पहले कौन सी घटना है इसमें? तो कौन सी है? लखनऊ पैक्ट, है ना। कौन सी है? लखनऊ पैक्ट जो है ये हमारा क्या है दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा, यानी कि option B is the correct answer. सभी के ईयर भी मैंने लिख दिए हैं और ये ईयर आप लोग याद रखेंगे, कई बार ईयर पूछ दिया जाता है, अलग अलग उसका ईयर आपसे पूछा जाएगा। जब क्रिप्स मिशन भारत आया था दोस्तों तो उसके हेड कौन हुआ करते थे? स्टैफोर्ड क्रिप्स। और इनका भी मकसद क्या था? भारत को एक डोमिनियन का दर्जा देना और भारत की संविधान सभा का क्या करना, गठन करना ही इसका भी मकसद था, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? लखनऊ पैक्ट। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका जवाब दें। हु इन्वेंटेड एलिवेटर? जो लिफ्ट होता है ना, लिफ्ट को ही हम लोग क्या कहते हैं? एलिवेटर कहते हैं। ये एलिवेटर का आविष्कार किसने किया था? जी Ferdinand von Zeppelin, R G Otis, Roger Bacon या फिर लियो एच बैकलैंड। फटाफट जवाब दीजिए, फटाफट। बैकलैंड ने बैकालाइट का आविष्कार किया था, जिससे इलेक्ट्रिक बोल्ट के स्विचेज या फिर जो कुकर के जो हैंडल वगैरह होता है, यूटेंसिल के जो हैंडल वगैरह होते हैं, वो किससे बनता है? बैकालाइट से। रॉजर बेकन की बात करें तो रॉजर बेकन ने किसका दोस्तों गन पाउडर, बारूद, बारूद का निर्माण किया था किसने? रॉजर बेकन ने। और लिफ्ट की अगर बात की जाए तो लिफ्ट जो होता है एलिवेटर, एलिवेटर का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? आप लोग जाते होंगे लिफ्ट में, अगर देखते होंगे तो वहां पर ओटिस लिखा भी रहता है, एक कंपनी भी है लिफ्ट की ओटिस नाम की। तो ये इजी ओटिस जो हैं, इजी ओटिस, यही दोस्तों कौन है? लिफ्ट के आविष्कारक हैं। याद रखेंगे, इसका सही उत्तर है option B is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे हम लोग अगले सवाल की। Jahangir was born in the year, Jahangir का जन्म किस वर्ष हुआ था, आपको ये बताना है, ठीक है। बहुत बढ़िया मुकेश जी, प्रियंका वर्मा जी, मनोज सेठ जी, सुनील पाल जी, प्रिंस पीयूष जी, अरविंद जी, नेहा शर्मा जी, प्रदीप रावत जी, शिवम जी, विपिन चंद्र कुमार जी, जागृति सोनी जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 426 आ चुका है, इसका आप लोग जवाब दें। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 426, जहांगीर का जन्म किस वर्ष हुआ था? 1569, 1669, 1769, 1869। तो इसका सही उत्तर है भैया, इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन ए 1569 जो है इसका क्या है सही उत्तर होगा। 1569 में ही किसका जन्म हुआ था? जहांगीर का जन्म हुआ था, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? Option A. अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, बहुत अच्छा सवाल है। India has changed over to the decimal system of coinage in dash. Bharat में डैश में सिक्के के दशमलव प्रणाली में बदल गया था अप्रैल 1958, अप्रैल 1959, अप्रैल 1995 या फिर अप्रैल 1957। 1995 में ही दोस्तों याद रखेंगे 1 जनवरी 1995 को डब्ल्यूटीओ है ना, 1 जनवरी 1995 को ही डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई थी। डब्ल्यूटीओ का आप लोग जानते होंगे, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम लोग विश्व व्यापार संगठन कहते हैं, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है भैया? जेनेवा में। ये जो डब्ल्यूटीओ है ना, इसका पहले नाम हुआ करता था जेट, गैट नाम हुआ करता था इसका, गैट। गैट का मतलब general agreement on tariff and trade. ये जो इसका डब्ल्यूटीओ का ही पहले नाम क्या हुआ करता था? GATT, general agreement on tariff and trade, ये इसका नाम हुआ करता था। बाद में उसी को डब्ल्यूटीओ बना दिया गया। लेकिन यहां पर जब बात करते हैं दशमलव प्रणाली की, दशमलव प्रणाली का मतलब क्या? पहले दोस्तों एक रुपए में क्या हुआ करते थे? 16 आने हुआ करते थे, 16 आना होता था एक रुपए के अंदर। लेकिन अभी अब एक रुपए में क्या होता है? एक रुपए में कितने पैसे होते हैं ना, कितना पैसा होता है? 100 पैसा होता है ना, कहते हैं ना एक रुपए में कितना पैसा? 100 पैसा। लेकिन पहले एक रुपए में आना हुआ करता था, 16 आना होता था एक रुपए में। तो दोस्तों यहां पर जो दशमलव प्रणाली यानी कि 16 आने से जो हम लोग पैसे पर मूव किया हम लोगों ने, वो कब किया? 1957 में हम लोगों ने मूव किया। यानी कि इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? That is option D is the correct answer. D जो है इसका सही उत्तर होगा, बिल्कुल सही है। ये जेनेवा में है विश्व विप्लव दास जी, जेनेवा में, ठीक है ना। डब्ल्यूटीओ जेनेवा में, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ये दोनों कहां पर है? ये दोनों वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है ना। अच्छा पुष्पेंद्र जी आप भागलपुर से, बहुत बढ़िया, मैं भी भागलपुर से ही हूं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, अब हम लोग बात करते हैं इसके आगे। बिल्कुल मुकेश जायसवाल जी, आप लोगों का प्यार रहेगा, जरूर जाएंगे वहां भी, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है, यह आपको बताना है। ठीक है, आसियान जिसका पूरा मतलब क्या है? Association of South East Asian nation. ASEAN का पूरा मतलब क्या भैया? Association of South East Asian nation, South East Asian nation. इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता, इंडोनेशिया में, ठीक है, जकार्ता में इसका हेडक्वार्टर है। और याद रखेंगे जो आसियान में टोटल सदस्य हैं, टोटल मेंबर कितने हैं इसमें? इसमें टोटल मेंबर हैं 10 मेंबर हैं, ठीक है ना। आप लोगों को पता भी होगा कि जो पिछले साल के पिछले साल मतलब 2018 में हमारे गणतंत्र दिवस पे जो इसी यही इसी देश के मतलब सभी सदस्य आए थे कहां पर, एज ए रिपब्लिक, जैसे रिपब्लिक डे में क्या होता है ना, हर वर्ष एक क्या आते हैं, गेस्ट आते हैं, ठीक है ना। जैसे इस बार कहाँ के राष्ट्रपति आए थे आप लोग कमेंट में बताइए, और उनका क्या नाम था।
इस बार जो रिपब्लिक डे जो मतलब परेड होता है उसमें एक बाहर से गेस्ट आते हैं, तो इस बार कौन आए थे आपको ये बताना। 2018 में आसियान देश के जितने भी हेड थे वो सभी आए थे यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर आसियान के अंदर टोटल कितने मेंबर हैं, आसियान में टोटल 10 मेंबर हैं, ये आपको याद रखना। और यहाँ पर जो मेंबर नहीं है इसका, ठीक है ना, आसियान का याद रखना वो दोस्तों कौन है, इंडिया। इंडिया जो है, इंडिया ही आसियान का मेंबर नहीं है, आपको याद रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, काफी इंपॉर्टेंट है। आपको हमेशा ऑप्शन में इंडिया ही रहता है, तो इसलिए आपको याद रखना है, इंडिया ही आपको याद रखना है, ठीक है ना। इसके जो मेंबर अगर आपको लिखना है तो मैं लिखवा सकता हूं आपको, बट यहां पर तीन नाम जो है वो तो हैं ही। इसके बाद म्यांमार है, मलेशिया है, लाओस है, इंडोनेशिया है, सिंगापुर है, थाईलैंड है, फिलीपींस है, ठीक है ना। ये सभी क्या है, ये सभी आपके अन्य जो हैं, जैसे ब्रुनेई है, कंबोडिया, वियतनाम, इसके बाद याद रखेंगे इंडोनेशिया है, इसके बाद मलेशिया है, लाओस है, म्यांमार है, फिलीपींस है, सिंगापुर है और थाईलैंड है। ये इसके क्या है दोस्तों, ये इसके अन्य सदस्य। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी दोस्तों, वो हुई थी याद रखेंगे 8 अगस्त 1967 को। 8 अगस्त 1967 को आसियान की क्या हुई थी, स्थापना। 1967, बस आप ईयर रखिए याद, क्योंकि कई बार ईयर आपसे पूछ दिया जाता है। तो इसका सही बिल्कुल जैर बोल्सनारो, ठीक है ना, ब्राजील के राष्ट्रपति थे जैर बोल्सनारो, जैर बोल्सनारो नाम है उनका। वो क्या है, आए थे यहां पर क्या इस बार रिपब्लिक डे परेड में गेस्ट के रूप में, जैर बोल्सनारो उनका नाम था। बिल्कुल सही बता रहे हैं। और दोस्तों याद रखेंगे ब्राजील जो है, ब्राजील की राजधानी कहाँ है, ब्राजीलिया। और ब्राजील में दोस्तों एक जगह है सैंटोस, क्या नाम है, सैंटोस, जिसे हम लोग कॉफी पोर्ट ऑफ वर्ल्ड के नाम से जानते हैं। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर वियतनाम की, वियतनाम की राजधानी कहाँ है, हनोई। और कंबोडिया की कहाँ है, नोमने, नोमने, नोमने बोलते हैं उसे, वो कंबोडिया की राजधानी है। ये भी आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट। तो हम लोग चलते हैं दोस्तों इसके बाद अगले सवाल के ऊपर। बहुत बढ़िया पूनम शर्मा जी, प्रियंका यादव बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग, ठीक है ना, बिल्कुल विश्व विप्लव दास जी बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे। अगला सवाल दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर आ गया है, इसका आप लोग जवाब दें। राष्ट्रपति को उनके सामान्य कार्यकाल की समाप्ति से पहले उनके कार्यकाल से किस सिफारिश, किसकी सिफारिश पर हटाया जा सकता है, यह आपको बताना है, ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक है। और दोस्तों शेयर, वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करा दोस्तों, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ये वीडियो पहुंचे। शेयर मैक्सिमम कीजिए आप लोग वीडियो को, सभी बच्चे जितना है सभी बच्चे वीडियो को शेयर करते रहें, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 429, बहुत बढ़िया। तो राष्ट्रपति का देखिए, राष्ट्रपति का जो टर्म होता है ना वो कितना होता है? पांच साल होता है, ये तो आप लोग जानते हैं। लेकिन ये टर्म की चर्चा किसमें करी गई है? आर्टिकल 56 में कहा गया है कि राष्ट्रपति पांच साल के लिए पांच साल का कार्यकाल होता है। लेकिन राष्ट्रपति को कार्यकाल से पहले हटने के तरीके कौन कौन से? एक तो पद पर रहते उनकी मृत्यु हो जाए तो भैया जिंदा तो कर नहीं सकते। दूसरा, राष्ट्रपति अपना रेजिग्नेशन दे दे तो सवाल उठता है राष्ट्रपति अपना रेजिग्नेशन किसे देता है? तो राष्ट्रपति दोस्तों अपना इस्तीफा किसे देता है? वाइस प्रेसिडेंट को। और वाइस प्रेसिडेंट अपना इस्तीफा किसे देता है? राष्ट्रपति को। लेकिन याद रखिएगा, वाइस प्रेसिडेंट को शपथ कौन दिलाता है उसके पद की? वो दिलाता है राष्ट्रपति। लेकिन राष्ट्रपति को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? वो दिलाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। लेकिन राष्ट्रपति को उसको जब मतलब टर्म भी उसका पूरा नहीं हुआ है और वो पद पर बनो, उनको पद से हटाने के लिए आर्टिकल 61 में कहा गया है कि राष्ट्रपति के ऊपर क्या लगाया जाएगा, उसके लिए इंपीचमेंट लगाया जाएगा, महाभियोग लगाया जाएगा। और ये महाभियोग किसके द्वारा? संसद के दोनों सदनों के द्वारा पारित होना चाहिए, तभी राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। और इंपीचमेंट, राष्ट्रपति पर जब महाभियोग लगाया जाएगा तो उससे चौदह दिन पूर्व, 14 डेज बिफोर राष्ट्रपति को इन्फॉर्म करना जरूरी होता है। और राष्ट्रपति से रिलेटेड, राष्ट्रपति के इंपीचमेंट से रिलेटेड जो बिल है वो कहां पर लाया जा सकता है दोस्तों? याद रखेंगे वो दोनों सदनों के किसी भी एक सदन में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। जबकि उपराष्ट्रपति को हटाने का जो बिल है वो सिर्फ और सिर्फ कहां पर लाया जा सकता है? वो सिर्फ और सिर्फ लाया जा सकता है राज्यसभा के अंदर ही। ये भी आपको याद रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? The two houses of parliament. और राष्ट्रपति के जो ये महाभियोग संबंधी विधेयक उसे दो तिहाई यानी स्पेशल मेजॉरिटी यानी विशेष बहुमत से पारित करना क्या होता है? आवश्यक होता है। ये भी आपको याद रखना है। क्लियर है ना पॉइंट? बिल्कुल मुकेश जायसवाल जी बिल्कुल सही बता रहे हैं। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, संविधान सभा द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब सर्वसम्मति सर्वसम्मति से कब अपनाया गया था? फटाफट जवाब दें। क्वेश्चन नंबर 430 आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका आप लोग जवाब दीजिए। बहुत बढ़िया, ठीक है। हम लोगों ने संविधान सभा इस, इसकी कई बार आप लोगों को चर्चा भी करी है। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन कब आया था, कब आया था, कब रखा कब गया था? 13 दिसंबर 1946 को। और इसे अडॉप्ट कब किया गया था, पारित कब किया गया था दोस्तों, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इसका सही उत्तर क्या होगा? अभी तक हमारे पास जवाब नहीं आया तो बच्चों जवाब दीजिए, और वीडियो को दोस्तों आप लोग शेयर करते रहिए ज्यादा से ज्यादा।
है ना। वीडियो को शेयर करते रहिए सभी बच्चे, जितने भी बच्चे देख रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर बात की जाए तो इसका सही उत्तर क्या है आप लोग जानते हैं, ऑप्शन ए। अरे भैया कितनी बार बताया है, 13 जनवरी उन्नीस सौ सैंता-, उन्नीस सौ छियालीस को, 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू रखते हैं संविधान सभा के सामने, और उसे संविधान सभा पारित कब करती है? 22 जनवरी 1947 को। कितनी बार ये चीजें आपको क्लास के अंदर बताई गई है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए 22 जनवरी 1947। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है दोस्तों, एक राजनीतिक दल के रूप में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन सवाल है। एक राजनीतिक दल के रूप में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906, 1909, 1915 या 1919? इसका आप लोग जवाब दें। बहुत बढ़िया पुष्पेंद्र जी, मुकेश जी, बहुत बढ़िया। कई बच्चे बी भी बता रहे हैं, तो भैया बी कैसे होगा, ए ही होगा ना, है ना। बहुत बढ़िया पूजा जी, बहुत बढ़िया चंदन जी, राहुल कनौजिया जी, अखिलेश शर्मा जी, प्रियंका वर्मा जी, बहुत बढ़िया। बिल्कुल पीडीएफ मिल जाएगी आपको, आवर इंडियंस प्ले जी, चिंता नहीं करनी है। क्वेश्चन नंबर 431, इसकी अगर बात की जाए तो इसका स्थापना कब हुआ था जो दोस्तों 1906 में। कहां पर हुआ था यह भी याद रखना है, ढाका में। और इसके स्टैब्लिश करने वाले कौन थे इसे? आगा खां साहब। आगा खां ने मुस्लिम लीग की स्थापना करी थी, यह भी आपको याद रखना है। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों 1909 में क्या हुआ था, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आया था, है ना। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कब आया था? 1909 में। 1915 में 9 जनवरी को कौन आए थे? महात्मा गांधी। कहां से बाहर, वहां कहां से वापस आ गए थे इंडिया? साउथ अफ्रीका से। इसलिए नाइन्थ ऑफ जनवरी को क्या मनाते हैं हम लोग? प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाते हैं। और 1990 में आपको पता है एक तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म हुआ था, और दूसरी बात क्या यहां पर हुई थी, जालियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, यह भी आपको पता है, जिसमें कई सारे निहत्थे लोगों पर क्या करवा दी गई थी, गोलियां चलवा दी गई थी। किसके द्वारा? जनरल डायर के द्वारा, जिस पर निहत्थे, निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी गई थी, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? 1906 इज द राइट आंसर, ठीक है ना। अब हम लोग बात करेंगे कहां आगे सवाल की। अगला सवाल दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका जवाब दीजिए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 343 किससे संबंधित है? 343 of Indian Constitution is related with Lok Sabha के लिए सीटों की संख्या, राज्यसभा के लिए सीटों की संख्या, आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी, या special status to Jammu and Kashmir.
बहुत बढ़िया साजन कुमार ठाकुर जी बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग, बहुत बढ़िया। अनिल सैनी जी बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, ठीक है। देखिए विश्व विप्लव दास जी 1944 में अगस्त ऑफर आया था। अगस्त ऑफर आया था कि मतलब सीटों के बंटवारे को लेकर कि भैया इतना सीट मुस्लिम लीग को, इतना सीट इसको, लेकिन इसका अगस्त ऑफर का विरोध मुस्लिम लीग ने भी कर दिया था और कांग्रेस ने, दोनों ने ही मुस्लिम लीग आ, मतलब अगस्त ऑफर का क्या कर दिया था, विरोध कर दिया था। कह दी थी कि हमें इतनी सीटें, मुस्लिम लीग ने कह दी थी हमें इतनी सीटें मंजूर नहीं है, है ना। चलिए अब हम लोग बात करेंगे 432 आर्टिकल 43, ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है दोस्तों किससे? याद रखेंगे ये हमारे लैंग्वेज से, भाषाओं से संबंधित है। हमारे संविधान में जो आठवीं अनुसूची है, आठवां शेड्यूल है, वो भी किससे संबंधित है? वो भी भाषा से संबंधित है। और दोस्तों याद रखना है जो हमारा संविधान है, हमारे संविधान का भाग 17 पार्ट 17, वो भी किससे संबंधित है? वो भी भाषा से संबंधित है। हमारे आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? कितनी भाषाएं हैं दोस्तों? याद रखेंगे 22 भाषाएं, जिसमें आसामी, आसामी, डोगरी, मैथिली, ठीक है ना, और एक भाषा है संथाली। इन चार भाषा को कब जोड़ा गया था आप लोग बताएं? इन चार भाषा को कब जोड़ा गया था? सबसे रिसेंट में जो चार भाषाएं ऐड की गई है, आसामी, डोगरी, मैथिली और संथाली, ये चार भाषाएं जोड़ी गई है कहां पर? हमारे संविधान के अंदर। तो ये कब जोड़ा गया था आपको ये बताना है फटाफट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सज्जन कुमार ठाकुर जी, बिल्कुल सभी बच्चे बेहतरीन हैं यहाँ पर। आप लोग बस इतने सेशन को देखते रहिए, एक एक फैक्ट आपको मैं बताऊंगा, एक एक फैक्ट आपको बताया जाएगा। फटाफट इसका जवाब दीजिए दोस्तों। पानी है क्या थोड़ा? चलिए फटाफट इसका जवाब दीजिए, फटाफट दोस्तों जवाब दें इसका। बहुत बढ़िया, हमारे पास जवाब भी आना शुरू हो चुका है, बहुत बढ़िया। तो याद रखेंगे 19 सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2003 के द्वारा, 92nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2003 के द्वारा जो हमारा इन चार भाषाओं को किसमें जोड़ा गया था? हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। क्लियर है पॉइंट? बहुत बढ़िया।
ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों इसके अगले सवाल की। तो इसका अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका आप लोग जवाब दें। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है? टुंड्रा, मानसून, मेडिटेरेनियन या फिर इक्वेटोरियल रीजन में। कहां पर साल भर वर्षा होती है, यह आपका जवाब दीजिए। ठीक है, और शेयर करते रहिए भैया वीडियो को, आप लोग ज्यादा से ज्यादा क्या कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा आप लोग वीडियो को क्या कीजिए दोस्तों, शेयर करते रहिए। ठीक है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है? मानसून की अगर बात करें दोस्तों तो हमारे देश में मानसून सबसे पहले कहां आता है? केरल में आता है। कब? एक जून को। उसी एक जून को हम लोग क्या मनाते हैं? वर्ल्ड मिल्क डे भी मनाते हैं। ठीक है, और दोस्तों याद रखेंगे सबसे लास्ट में मानसून कहां पर? तमिलनाडु में रहता है, और लौटते हुए मानसून के कारण तमिलनाडु में वर्षा होती है। हमारे देश में सबसे ज्यादा जो वर्षा होती है वो किस मानसून के कारण? दक्षिण पश्चिमी मानसून के कारण वर्षा होती है, यह आपको याद रखना है। और किस क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है दोस्तों? जो इक्वेटोरियल रीजन होता है ना, यानी जो भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, जीरो डिग्री अक्षांश है, इसके आसपास वाला जो रीजन है ना, जैसे ये रीजन है, यहां पर वर्ष भर क्या होती रहती है? वर्षा होती रहती है। वर्ष भर यहां पर रेन होता रहता है। और रेन को दोस्तों हम लोग रेन की मात्रा को किससे मेजर करता है? रेन गेज, रेन गेज से मेजर किया जाता है वर्षा की मात्रा को। और वर्षा की मात्रा को समान वर्षा वाले क्षेत्र को दिखाने के लिए हम लोग आइसोहेलाइन का प्रयोग भी करते हैं, याद रखना है। ठीक है, पूरे विश्व में सबसे ज्यादा जो वर्षा होती है दोस्तों वो कहां पर? मेघालय के मासिनराम, मेघालय के मासिनराम में सबसे ज्यादा वर्षा होती है पूरे विश्व में, यह भी आपको याद रखना है। तो चलेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल, व्हाट इज निक्की? निक्की क्या है यह आपको बताना है। Nikkei share price index of Tokyo, name of Japanese central bank, Japanese name of countries planning commission या फिर foreign exchange market of Japan. फटाफट जवाब दें इसका। निक्की, निक्की क्या है? जैसे कोस्पी कोरिया का है, है ना, नास्डाक एंड डी डॉ किसका है? ये हमारा न्यूयॉर्क यानी यूएसए का है। उसी तरह सिंगापुर का है, ठीक है ना, इसी तरह अलग अलग देशों का अलग अलग है, ठीक है। तो यहां पर यहां पर जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों निक्की, तो निक्की जो याद रखना है, जैसे हमारे देश के अंदर सेंसेक्स है ना, सेंसेक्स और निफ्टी है। निफ्टी किसका है? शेयर इंडेक्स का price, NSE national stock exchange. और सेंसेक्स किसका है? बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का शेयर प्राइस इंडेक्स है।
इस निफ्टी का मतलब क्या है पता है आपको? नेशनल 50। और इस सेंसेक्स का क्या मतलब होता है पूरा पता है? सेंसिटिव इंडेक्स, ये इसका पूरा मतलब होता है। और याद रखेंगे ये जो बीएसई है ना, ये सबसे पुराना, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है बीएसई। और ना भारत का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है दोस्तों? एनएसई जो है ये भारत का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है। जैसे हमारे देश के अंदर एनएसई का निफ्टी है, सेंसेक्स का बीएसई का सेंसेक्स है, उसी तरह याद रखेंगे जापान का जो शेयर प्राइस इंडेक्स है ना, टोक्यो शेयर मार्केट का, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग निकी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसका सही उत्तर क्या है भैया? इसका सही उत्तर है option A, share price index of Tokyo share market जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। अगले सवाल पर चलेंगे। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल नहीं खाता है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल नहीं खाता है? जोग कर्नाटक, पापनाशम हिमाचल, धुआंधार मध्य प्रदेश या हुंडरू झारखंड। फटाफट जवाब दें दोस्तों इसका, और शेयर करते रहना सभी बच्चे वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा आप लोग क्या करते रहें, शेयर करते रहें, ठीक है ना। बिल्कुल A is the correct answer. Question number 435 नहीं पूछा जा रहा है कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है, ठीक है, करेक्टली मैच्ड नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो जोग दोस्तों क्या है? कर्नाटक में है, शरावती रिवर पर है, धुआंधार मध्य प्रदेश में बिल्कुल है, ठीक है, ठीक है। और जब हम लोग बात करते हैं हुंडरू, ये कहां पर? स्वर्ण रेखा नदी पर है दोस्तों, कहां पर? झारखंड के अंदर स्वर्ण रेखा नदी पर है। तो हमारा प्रश्न है आपसे, धुआंधार जो जलप्रपात है वो किस नदी पर है, आपको ये बताना है। धुआंधार जलप्रपात जो है वो किस नदी पर है, आपको ये बताना है, ठीक है। बहुत बढ़िया। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन बी, पापनाशम जो है वो हिमाचल प्रदेश में नहीं है, याद रखना है, ठीक है। इसके बाद आपके स-, अगले सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसका आप लोग जवाब दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, फटाफट इसका जवाब दीजिए। Question number 436 is Loktak lake Manipur, Sambhar झील राजस्थान, लेक लोनार महाराष्ट्र, हुसैन सागर कर्नाटक। फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, जल्दी से, ठीक। बहुत बढ़िया, कमल नयन पांडे जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। अनिल सोलंकी जी, पूनम शर्मा जी, सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं दोस्तों। याद रखेंगे जो हमारा धुआंधार है वो कहां पर है? जबलपुर में है। कहां पर दोस्तों? तो याद रखेंगे नर्मदा नदी के ऊपर है। जबकि चित्रकूट फॉल, जिसे हम लोग भारत का नियाग्रा फॉल भी कहते हैं, वो कहां पर है? वो छत्तीसगढ़ के अंदर है। किस नदी पर? इंद्रावती रिवर पर है। जिसे कहां पर है, किस नदी पर है? इंद्रावती रिवर पर है। ये भी आपको याद रखना है। हम लोग बात करते हैं दोस्तों इस सवाल की। लोकटक लेक मणिपुर में है, ये एकमात्र तैरता हुआ झील है। और दोस्तों किस पार्क के अंदर ये झील है? तो याद रखना है यह किबुल लामजाओ नेशनल पार्क, उसके बीच में ये लोकटक लेक जो है स्थित है। और लोकटक लेक में ही दोस्तों, लोकटक लेक के बीच में, सॉरी लोकटक लेक के बीच में एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है जिसका नाम क्या है? किबुल लामजाओ नेशनल पार्क। एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है किबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कहां पर? लोकटक लेक के बीच में स्थित है। सांभर लेक की बात करें तो दोस्तों राजस्थान में है बिल्कुल, और ये क्या खा नमकीन पानी का झील है, ठीक है, खारे पानी की झील है। लेक लोनार की बात करें तो ये भी महाराष्ट्र में है। जबकि हुसैन सागर झील जो है ये हमारा कर्नाटक में नहीं बल्कि कहां पर है? ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये भी आपको याद रखना है। इसका दोस्तों करेक्ट जो उत्तर है, इसका जो करेक्ट उत्तर है दोस्तों उसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्या होगा इसका सही उत्तर होगा option D is the right answer. D is the right answer. दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए आप लोग, है ना, वीडियो को शेयर कीजिए आप लोग ज्यादा से ज्यादा। बिल्कुल विश्व विप्लव दास जी भारत का नियाग्रा फॉल कहते हैं उससे, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग अगले सवाल की। Kapil Dhara falls is situated on which river? Kapil Dhara fall जो है वो किस नदी पर स्थित है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है तापी, शरावती, नर्मदा या इंद्रावती। फटाफट जवाब दें दोस्तों इसका। बहुत अच्छे, सभी बच्चे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, बेहद शानदार। Question number 437, Kapil Dhara falls is situated on which river? Share करते रहिए आप लोग वीडियो को, वीडियो को दोस्तों शेयर करते रहे ताकि ऐसे अच्छे अच्छे सवाल आपके सामने आते रहें। कपिल धारा फॉल याद रखेंगे दोस्तों, ये भी कहां पर है? नर्मदा रिवर के ऊपर ही स्थित है, नर्मदा नदी के ऊपर ही स्थित। और नर्मदा नदी पर ही क्या है दोस्तों? सरदार सरोवर बांध भी, और इस नर्मदा नदी को ही गुजरात की लाइफलाइन या गुजरात की जीवन रेखा भी कहते हैं। इंद्रावती पर कौन सा है? चित्रकूट फॉल है, जिसे हम लोग भारत का नियाग्रा फॉल। शरावती पर कौन सा है? जोग प्रपात है, ये भी आपको पता है। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, the languages of discourse of Gautam Buddha was. Gautam Buddha द्वारा प्रवचन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली भाषा कौन सी थी? भोजपुरी, मगधी, पाली या संस्कृत? फटाफट जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर 438 आपके स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 438 आपके स्क्रीन के ऊपर। गौतम बुद्ध जिनका जन्म लुम्बिनी में, डेथ कहां पर? कुशीनगर में। पहला उपदेश कहां पर दिया था इन्होंने? सारनाथ में। ज्ञान की प्राप्ति कहां? गया में, ठीक है। तो याद रखेंगे ये जो गौतम बुद्ध है ना, ये जब जिन्होंने पहला उपदेश कहां पर दिया था? गया, सॉरी सारनाथ में दिया था। और इनके उपदेश की जो भाषा हुआ करती थी वो क्या हुआ करती थी? पाली। और इस पाली लैंग्वेज का जो एक अच्छा शिक्षण केंद्र है वो कौन सा है दोस्तों? नालंदा विश्वविद्यालय। कहां पर? बिहार में। ये पाली पाली अनुसंधान केंद्र भी वहां पर स्थित है, जिसकी स्थापना किसने करी थी दोस्तों? कुमार गुप्त साहब ने कराई थी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना। बिहार में ही दोस्तों एक दूसरा विश्वविद्यालय भी स्थित है जिसका नाम है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना किसने? धर्मपाल साहब ने कराई थी, यह भी आपको याद रखना है। तो इसके बाद बात करेंगे हम लोग अगले सवाल की। अगला सवाल, Mayo College was started at. Mayo College की शुरुआत कब हुई थी? दिल्ली में, कोलकाता में, आगरा में या अजमेर में? फटाफट जवाब देंगे। मेयो कॉलेज जिसकी स्थापना किसने? लॉर्ड मेयो ने कराई थी। लॉर्ड मेयो के काल में ही भारत की सबसे पहली जनगणना भी शुरू हुई थी। कब? अठारह सौ बहत्तर में। और इन्हीं इन्हीं की हत्या अंडमान और निकोबार में कर दी गई थी, याद रखना है। और मायो कॉलेज जो है दोस्तों ये कहां पर है? आप लोगों को पहले भी मैं कई बार बता चुका हूं, कई बार बता चुका हूं आप लोगों को, ये कहां पर है? अजमेर में है। बिल्कुल इसका सही उत्तर है Ajmer is the right answer. अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, भुवनेश्वर के पास हाथी गुम्फा शिलालेख उड़ीसा के डैश राजा से संबंधित है। वन ऑफ द बेस्ट और काफी टफेस्ट क्वेश्चन में से, काफी मुश्किल प्रश्नों में से एक है, इसका आप लोग जवाब दें दोस्तों। भुवनेश्वर के पास जो हाथी गुम्फा अभिलेख है वो किस राजा से संबंधित है, ये आपको बताना है। जल्दी से बताएं सभी बच्चे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सुशर्म से, हाला से, खारवेल से या पुलमाई से? पुलमाई से। तो याद रखेंगे दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या है? इसका सही उत्तर है खारवेल। किस राजा से संबंधित है? खारवेल राजा से संबंधित है, यह आपको याद रखना है। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों option C, Kharavela is the right answer. तो ये जो सवाल है हाथी गुम्फा अभिलेख जो कहां पर उड़ीसा में है, ये किससे संबंधित है? खारवेल से। तो आज के लिए दोस्तों हम लोग इतना ही रखेंगे, ठीक है। आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे दोस्तों। आज के ये महत्वपूर्ण सवाल थे, बाकी के और भी सवालों के साथ मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट क्लास में मंडे को। आज के लिए इतना ही, बाकी हम लोग दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप लोगों को सेशन अगर अच्छा लगा है तो आप इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, लाइक करेंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। जो नए बच्चे देख रहे हैं वो इस engineers adda चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए आप इसी तरह पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी को हैव ए गुड डे।